हेलो दोस्तों, ज़ीरो लैब में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग एक हेयर ड्रायर को कैसे रिपेयर कर सकते हैं को जानेंगे। यहाँ पे ये हेयर ड्रायर जो है बिल्कुल डेड कंडीशन में है और इसको मैं आपको टेस्ट करके यहाँ पे दिखा देता हूँ। पावर मॉनिटर में मैं इसे प्लग करता हूँ और आप यहाँ पे देख पाएंगे कि मैं इसको स्विच ऑन करता हूँ लेकिन ये डेड है। यहाँ पे दोनों पोजीशन हाई और लो में मैं इसको ऑन कर रहा हूँ लेकिन हेयर ड्रायर हमारा बिल्कुल वर्क नहीं कर रहा है। पावर मॉनिटर में वोल्टेज भी नहीं दिखा रहा है, यानी ये हेयर ड्रायर बिल्कुल डेड है। अब ऐसी कंडीशन में इसमें क्या कमी होगी ये हम आगे वीडियो में जान पाएंगे। यहाँ पे दो स्क्रू दिए गए हैं, दोनों को हमें स्क्रू ड्राइवर की सहायता से खोल लेना है। यहाँ पे ये दोनों स्क्रू हम खोल लेते हैं और फिर इसके अंदर के जो पार्ट्स हैं उन्हें हम देख पाएंगे और क्या कमी है ये भी जान पाएंगे। तो यहाँ पे दोनों स्क्रू जो है मैंने खोल लिए हैं। अब मैं इसकी हाउसिंग का ये जो हैंडल वाला पार्ट है इसको निकाल रहा हूँ। इस तरीके से हमें इसे निकाल देना है। यहाँ पे आप एक लॉक और देख पाएंगे, ये वाइट कलर का है, इसको भी हमें धीरे से निकाल देना है। इसके बाद हम इसके नीचे का पार्ट जो है इसको भी निकाल देंगे। अब इसके अंदर के जो पार्ट्स हैं वो भी हमें इस तरीके से हाउसिंग को खोल लेना है, फिर हमें दिखाई देंगे। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये एक फ़ैन लगा हुआ है, आगे इसमें एक हीटिंग कॉइल लगी है, मोटर भी आपको दिख पा रही होगी। तो इस तरीके से मैनुअली हम चेक करते हैं तो हीटिंग कॉइल जो है ये बिल्कुल ओके है, यानी हीटिंग कॉइल में कोई फॉल्ट नहीं है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। और इसमें मोटर लगी है, मोटर में ही ज़्यादातर फॉल्ट आती है। और यहाँ पे आप इसका फ़ैन देख पाएंगे। तो यहाँ पे मोटर को टेस्ट करने के लिए आप डायरेक्ट इसमें फाइव वोल्ट की सप्लाई दे के टेस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे एक ब्रिज रेक्टिफायर लगा है जो कि डीसी बनाता है और जो कि हमारे मोटर में जाती है, जिससे कि मोटर जो है वो हमारी रन करती है। यहाँ पे ब्रिज रेक्टिफायर का पॉजिटिव साइड और निगेटिव साइड आप देख पाएंगे। यहाँ पे ये डायोड्स को लेके और ब्रिज रेक्टिफायर बनाया गया है जो कि पॉजिटिव और निगेटिव जो है वो मोटर के साथ कनेक्ट है। और यहाँ पे इस तरीके से आप देख पाएंगे, इस साइड पॉजिटिव और इस साइड निगेटिव है। तो यहाँ पे मोटर पे अगर हम पॉजिटिव और निगेटिव पे अगर एक डीसी पावर सोर्स फाइव वोल्ट वाले सोर्स से हम इस पे सप्लाई दें तो यहाँ पे मोटर रन करनी चाहिए, लेकिन यहाँ पे मोटर जो है वो रन नहीं कर रही है। और इसको आप पहले इसी तरीके से टेस्ट करिए। मुझे कंफर्म है कि ये मोटर ख़राब है और ज़्यादातर मोटर ख़राब होती हैं। तो यहाँ पे हम इस मोटर को धीरे से निकालेंगे और इस तरीके से आपको धीरे से निकाल लेना है। यहाँ पे आप देख पाएंगे मैंने मोटर जो है उसको निकाल दिया है। यहाँ पे ये हमारे मोटर में लगा हुआ फ़ैन था और इसको हम साइड में रख देते हैं। और यहाँ पे आप देख पाएंगे मोटर जो है कुछ इस तरह की है और ये मोटर जो है आसानी से आपको मार्केट में मिल जाएगी। यहाँ पे पॉजिटिव निगेटिव जो है इस मोटर के साथ कनेक्ट है ब्रिज रेक्टिफायर के, और इसको हम सोल्डिंग आयरन की मदद से अलग कर लेंगे। यहाँ पे इसके बाद हम मोटर को टेस्ट करेंगे। आप लगी हुई कंडीशन में भी मोटर को टेस्ट कर सकते हैं, केवल आपको यहाँ पे फाइव वोल्ट पावर सोर्स से इस पर सप्लाई देनी है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मैं इस तरीके से मोटर को ब्रिज रेक्टिफायर के जो दो, दो पॉइंट्स हैं उनसे अलग कर लेता हूँ, जिससे कि मोटर जो है ये हमारी अलग हो जाएगी। और इस तरीके से हम मोटर को निकालने के बाद और बाद में ही टेस्ट करेंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मैंने मोटर जो है इसको निकाल दिया है।
और अब हम मोटर की टेस्टिंग जो है वो करेंगे। यहाँ पे मोटर जो है सेम हमें इसी तरह की मोटर इसमें लेनी है। ये हाई स्पीड वाली मोटर्स होती हैं और ये जो है 12 से 30 वोल्ट तक की पावर सप्लाई से रन करती हैं और हाई आरपीएम इनमें होता है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये सेम उसी तरह की मोटर है हमारे पास जो कि हेयर ड्रायर में रिप्लेस के लिए है। और इस तरह की मोटर्स आप ज़ीरो लैब से भी परचेस कर सकते हैं। आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन को चेक करेंगे, वहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स स्पेयर पार्ट्स जो हैं ज़ीरो लैब द्वारा आप तक पहुँचाए जाते हैं। चलिए मोटर की टेस्टिंग जो है ये हम कर लेते हैं। यहाँ पे हम इसमें फ़ैन लगा के और टेस्ट करेंगे। ये जो मोटर है ये हमारी हेयर ड्रायर में पहले लगी थी, वही मोटर हम टेस्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे मोटर जो है बिल्कुल भी वर्क नहीं कर रही है। और इसके बाद अब हम जो नई मोटर इसमें रिप्लेस करेंगे उसको भी टेस्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मैं नई मोटर जो है इसमें फ़ैन लगा के और आपको कंफर्म करा देता हूँ कि ये मोटर जो है बिल्कुल वर्किंग कंडीशन में है और इसे हम रिप्लेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे फ़ैन जो है हमारा चलने लगा है और ये मोटर प्रॉपर तरीके से वर्क कर रही है। अब हमें ध्यान देना है कि मोटर का फ़ैन इस तरीके से रोटेट करे कि जो एयर है वो हमारी पीछे को, बैक साइड को जानी चाहिए। यहाँ पे आप देख पाएंगे चूँकि मोटर जो है ये बैक साइड से ही हमारे हीटिंग कॉइल के साथ जुड़ी हुई है। तो अब हम ऐसी स्थिति इसकी देखेंगे जिसमें कि ये एयर जो है ये बैक साइड को फेंके और उसके बाद हम टर्मिनल्स को आइडेंटिफाई कर लेंगे और उसमें हम मार्किंग कर देंगे जिससे कि हमें त्रुटि ना हो, मोटर का डायरेक्शन हमारा सही रहे जब हम इस मोटर को हेयर ड्रायर के साथ कनेक्ट करें। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे ऐसी स्थिति में मोटर पीछे को एयर दे रही है। तो यहाँ पे हम मार्किंग करेंगे, निगेटिव साइड है, आप देख पाएंगे इस साइड पे ये निगेटिव है और यहीं पे हमें मार्क कर लेना है जिससे कि हमें जो है त्रुटि ना हो मोटर का कनेक्शन करते समय। तो यहाँ पे मैं मार्कर की सहायता से निगेटिव का साइन जो है वो बना लेता हूँ जिससे कि हम कंफर्म हो जाएंगे कि ये हमारा निगेटिव है और यहाँ पे ब्रिज रेक्टिफायर का निगेटिव जोड़ना है और इस साइड पॉजिटिव जोड़ना है। तो अब हम इस मोटर को पहले की तरह ही कनेक्ट करेंगे। यहाँ पे मोटर को हम इस प्लास्टिक के कैप में इस तरीके से रख लेंगे और इसके ऊपर से ये फ़ैन जो है इसको लगा देंगे, जिसके बाद आप यहाँ पे देख लेंगे कि मोटर का फ़ैन जो है अच्छे से फ्री होना चाहिए और रोटेट करना चाहिए। यहाँ पे अब हम कनेक्शन जो है वो करेंगे। तो यहाँ पे ब्रिज रेक्टिफायर का निगेटिव जो है जहाँ पे हमने माइनस का साइन बनाया है मोटर में उसके साथ में जोड़ना है। तो यहाँ पे कनेक्शन का विशेष ध्यान देना है। अगर आप उल्टे कनेक्शन कर देंगे तो एयर फ्लो जो है वो अपोजिट डायरेक्शन में होगा, जिससे कि जो हमारा हेयर ड्रायर है ये प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं करेगा और ख़राब होने के चांस रहेंगे। तो यहाँ पे इस तरीके से अब हम सोल्डिंग जो है वो कर देंगे। पॉजिटिव और निगेटिव टर्मिनल्स का हमको ध्यान रखना है और इस तरीके से सोल्डिंग आयरन की मदद से हम दोनों साइड सोल्डिंग जो है वो कर देते हैं, जिससे कि हीटिंग कॉइल जो है ये हमारी मोटर के साथ कनेक्ट हो जाएगी। और हीटिंग कॉइल जो है एक तरह से सीरीज़ में होती है हमारे मोटर के साथ, जिससे कि मोटर जो है, मोटर को पर्याप्त वोल्टेज मिलते हैं जिससे कि मोटर जो है रन करती है। दो कंडीशंस होती हैं, एक हाई स्पीड में मोटर रन करती है और एक लो स्पीड में मोटर रन करती है। इसी तरह से मोटर जो है वो हाई हीट सेटिंग और लो हीट सेटिंग के अनुसार हमें एयर फ्लो भी देती है। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे इस तरीके से मैंने मोटर जो है इसको पहले की तरह कनेक्ट कर लिया। अब हम टेस्टिंग कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख पाएंगे ये प्रॉपर तरीके से वर्क कर रही है। और अब हम जो स्विच है उसको सेंटर पोजीशन यानी लो हीट सेटिंग में रखते हैं तो आप देख पाएंगे अब भी मोटर जो है ये सही से वर्क कर रही है, पहले से स्पीड कुछ कम है। तो यहाँ पे इस तरीके से हमने जो है टेस्टिंग कंप्लीट कर ली है। और अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पे एयर फ्लो भी देख लेते हैं। एयर फ्लो भी सही डायरेक्शन में हो रहा है, बैक साइड यानी हीटिंग कॉइल की साइड में एयर का फ्लो है। और अब हम इसको हाउसिंग में फिट कर देंगे। तो इस तरीके से हम इसे हाउसिंग में फिट करते हैं। मैंने हेयर ड्रायर रिपेयरिंग से संबंधित दो तीन वीडियो पहले भी डाले हैं जिनमें मैंने हेयर ड्रायर के सर्किट डायग्राम को भी एक्सप्लेन किया है और उन वीडियोस के लिंक जो है आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आप उन वीडियोस को देख के हेयर ड्रायर के बारे में और भी ज़्यादा जानकारी जो है वो ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इस हेयर ड्रायर को प्रॉपर तरीके से फिट कर रहा हूँ और इसके बाद हम इसे फिर से एक बार फाइनल टेस्ट करेंगे। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, इसी तरीके से आपको इसको फिट करना है। यहाँ पे इसका स्विच जो है आप देख पाएंगे इस तरीके से हम फिट करेंगे और इसके बाद ही हम इसमें जो लॉक्स दिए हैं उनको लॉक को लगाएंगे। यहाँ पे ये स्विच जो है कुछ इस तरह से फिट होगा, अंदर ही ये स्विच फिट हो जाता है। और यहाँ पे वायर जो है हमें इस तरीके से घुमा के निकालना है कि वायर अगर खिंचता है तो वायर के कनेक्शन जो है वो टूटे ना। आप यहाँ पे देख पाएंगे मैंने इस तरीके से इसे फिट कर दिया है। यहाँ पे एक ये लॉक लगा है जिससे हमें इसकी सही पोजीशन में रख के और फिर हमें ऊपर साइड का ये जो हैंडल का कवर है इसको लगा देना है। यहाँ पे इस तरीके से हम इसे फिट कर देंगे। जिस तरह से हेयर ड्रायर काम करता है कुछ ऐसे ही हॉट एयर गन भी काम करती है। हॉट एयर गन से संबंधित वीडियो मैंने अभी कुछ दिन पहले अपलोड किया था और वो वीडियो भी काफ़ी आपके लिए यूज़फुल रहेगा। इस तरह के प्रोडक्ट जो हैं इनको आप आसानी से रिपेयर कर पाएंगे अगर आप इनके सर्किट डायग्राम को समझ लेंगे। तो चलिए अब हम फाइनल टेस्ट करते हैं। यहाँ पे आप देख पाएंगे इसका प्लग जो है मैं पावर मॉनिटर के साथ कनेक्ट करता हूँ और यहाँ पे हेयर ड्रायर जो है ये हमारा प्रॉपर तरीके से वर्क कर रहा है और आप यहाँ पे देख पाएंगे इसकी दोनों सेटिंग्स जो है उनमें ये प्रॉपर तरीके से हाई और लो हीट सेटिंग्स में वर्क कर रहा है। तो इस तरीके से आप एक हेयर ड्रायर जो है उसे रिपेयर कर सकते हैं।
अगर आपको कुछ चीज़ समझ में नहीं आई है या आपका कोई सुझाव है तो मुझे कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। तो आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, have a nice day.